दोस्तों, इस वीडियो में हम कक्षा 8 गणित के 11वें चैप्टर सीधा और प्रतिलोम समानुपात इसके उदाहरण करेंगे। जो इस चैप्टर के पहले 5 उदाहरण हैं वो पिछले वीडियो में मैं करा चुका हूं और इस चैप्टर में हम बाकी उदाहरण करेंगे। अब यहाँ पर एक अजीब सी बात यह है कि इस चैप्टर में उदाहरण 6 नहीं है। मतलब आप देखो, हाँ, यहाँ पर आप ये देखिए, ये है उदाहरण 5, आप देख सकते हैं ये उदाहरण 5 है। इसके बाद प्रश्नावली 13.1 शुरू हो चुकी है। ये 13.1 पुरानी बुक में है, नई बुक में 11.1 है ये, लेकिन प्रिंट सब एक जैसा है। अब यहाँ पर आप देखो, कहीं पे भी उदाहरण नहीं लिखा है, कहीं पे भी है ना, कोई भी उदाहरण यहाँ पर नहीं लिखा है, कहीं भी नहीं लिखा है। और ये सीधा उदाहरण 7 शुरू हो गया है, 5 के बाद सीधे सीधे 7 शुरू हो गया है। मैंने कम से कम 10 बार इधर उधर करके देख लिया है, मुझे उदाहरण 6 कहीं नहीं दिखा। हो सकता है मेरी आंखों से मिस हो रहा हो, लेकिन मुझे दिख नहीं रहा कहीं। आपको लगता है कि कहीं पे उदाहरण है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, ठीक है, मैं उसको सॉल्व कर दूंगा फिर कभी किसी और वीडियो में। लेकिन मुझे उदाहरण 6 यहाँ पे दिख ही नहीं रहा है, तो इसलिए उदाहरण 7 से हम शुरू करेंगे। तो उदाहरण 7 अब करते हैं। क्वेश्चन है, एक टंकी को 1 घंटे 20 मिनट में भरने के लिए 6 पाइपों की आवश्यकता पड़ती है। यदि उसी प्रकार की केवल 5 पाइपों का उपयोग किया जाए तो वह टंकी कितने समय में भरेगी? अब यहाँ पर सबसे पहले एक सारणी बनाएंगे और सारणी में x और y लिखते हैं। आपको पता होगा इस चैप्टर में हम इस तरह से करते हैं, x किसे ले y किसे ले। तो यहाँ पर देखो दो प्रकार की चीज़ें हैं, एक तो है समय, ये समय है, कितना समय, ये एक समय है। दूसरा है पाइपों की संख्या। तो समय को x ले लेते हैं और पाइपों की संख्या को y ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि माना टंकी को भरने में समय लगता है x और पाइपों की संख्या है y। यहाँ पर समय को मैंने मिनट में यहाँ पर लिखा है, ठीक है, क्योंकि 1 घंटा 20 मिनट है, तो 1 घंटा 20 मिनट हम इसको या तो पूरा घंटे में कन्वर्ट करो या पूरा मिनट में कन्वर्ट करो, है ना। लेकिन इसको घंटे में बदलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो अजीब सा लगेगा, एक से ही 1/3 करके आएगा। लेकिन मिनट में बदलना बड़ा आसान रहेगा, तो इसलिए हम सबको मिनट में बदलेंगे, ठीक है, समय को मिनट में बदलेंगे। अब इसके बाद हम सारणी बनाते हैं। तो इस तरह से हमने ये लिख दिया है, टंकी भरने में लगा समय x और पाइपों की संख्या y। तो यहाँ पर समय जो है वो है 1 घंटा 20 मिनट, 1 घंटा 20 मिनट।
तो 1 घंटा 20 मिनट जो है, इसको अगर हम पूरा मिनट में बदलें तो क्या होगा, 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं, 20 मिनट और हो गए तो ये टोटल 80 मिनट हो गए हैं। तो यानी यहाँ पर तो आ जाएगा सीधे 80, क्योंकि समय हम मिनट में ले रहे हैं। ये हो गया। 6 पाइप की मदद से 80 मिनट में टंकी भर जाती है। अब कितना समय लगेगा, तो यानी हमें समय निकालना है और पाइपों की संख्या इस बार 5 है। बात समझ आ गई आपको। अब हम इसको हल करेंगे, लेकिन हमें फॉर्मूला लगाने से पहले ये देखना है कि ये सीधा समानुपात है या प्रतिलोम समानुपात है। ये बहुत ज़रूरी है ये चीज़ समझना, क्योंकि दोनों के अलग अलग फॉर्मूले हैं। ठीक है, अब सीधा समानुपात प्रतिलोम समानुपात कैसे पता चलता है, तो देखो ये तो है x समय और ये है y। तो जब एक चीज़ बढ़ाते हैं और दूसरी भी बढ़ती है तो सीधा हो जाता है, लेकिन एक चीज़ बढ़ाने से दूसरी चीज़ अगर कम हो रही है तो ये प्रतिलोम हो गया। अब आप सोचो, नंबर भूल जाओ, यहाँ पे क्या लिखा है इन नंबर को आप भूल जाओ, बस केवल ये चीज़ें देखो, क्या क्या चीज़ें यहाँ पे। टंकी को भरने में लगा समय और पाइपों की संख्या। देखो समय को अगर हमें बढ़ाना है, हम चाहते हैं कि ज़्यादा समय लगे टंकी को भरने में, तो पाइपों को हमें बढ़ाना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा? सोचो ज़रा, सोचो। तो आप कहोगे कि सर अगर हम चाहते हैं कि टंकी देर से भरे तो पाइप तो कम होनी चाहिए ना, और अगर हम चाहते हैं कि टंकी कम समय में भरे, यानी अगर ये कम होगा तो पाइपों को बढ़ाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर यह संबंध है कि अगर एक चीज़ कम हो रही है तो दूसरी ज़्यादा हो रही है। आप खुद सोचो कि अगर हम पाइप बढ़ाएंगे, टंकी भरने में ज़्यादा पाइप लगा देंगे तो टंकी तो कम समय में भरेगी ना, टाइम कम लगेगा उसमें। तो एक चीज़ बढ़ रही है, एक चीज़ कम हो रही है, तो यहाँ पर जो समानुपात है ये प्रतिलोम समानुपात है। तो हम ये लिखेंगे कि चूंकि यहाँ पर प्रतिलोम समानुपात है, इसीलिए तो प्रतिलोम समानुपात में क्या होता है, x1 y1 बराबर x2 y2। ये मैंने आपको बताया था जब मैंने आपको इसका परिचय पढ़ाया था। तो x1 y1 बराबर x2 y2 ये होता है, ठीक है, ध्यान रखना। अब वैल्यूज़ पुट करते हैं यहाँ पर। x1, देखो मैंने क्या बताया था कि ये x1 होता है, ये x2 होता है, क्योंकि ये पूरी x वाली लाइन है, ये y है। x1 x2, ये y1 है, ये y2 है। ऐसा लिखना नहीं है, बस अब मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, ठीक है। x1 है अपना 80, y1 है 6, x2 हमें ज्ञात करना है और y2 है 5। कोई दिक्कत यहाँ पे, कोई प्रॉब्लम? सीधा साधा हिसाब है। अब हमें x2 ज्ञात करना है, तो इसके साथ जो होगा वो नीचे चला जाएगा। तो यहाँ पर 80 गुणा 6 बटे 5, अब 5 से कटेगा तो ये 16 5 80 आ गया, 16 6 96 इतना। और ये ध्यान रखना ये मिनट है, तो 96 मिनट हमारा आंसर आ चुका है। अगर हम 5 पाइप लगाएंगे तो 96 मिनट में टंकी भरेगी। तो आपने देखा पाइप हमने कम कर दिए, पहले 6 थे अब 5 कर दिए। तो पाइप जब हमने कम किए तो टाइम तो ज़्यादा लगेगा, सीधी सी बात है। पाइप आप कम कर दोगे टंकी भरने में तो टाइम फिर ज़्यादा लगेगा, देर से टंकी भरेगी। तो आपने देखा समय ज़्यादा आया है। ये प्रतिलोम समानुपात में होता है ऐसा। और अगर हम इसे घंटे में और मिनट में बदलना है तो देखो 90 क्या होता है, 60 प्लस 36, यही तो होता है 90। तो 60 मिनट तो हो गया 1 घंटा और 36 मिनट, और ये हमारा आंसर आ चुका है। अगर आपको ऐसे में प्रॉब्लम हो रही है तो हम ऐसा कर सकते हैं, 96 को हम भाग देते हैं 60 से, 60 एकम 60 और ये 36 आ गया है, तो 1 घंटा और 36 मिनट, इस तरह से आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया होगा। उदाहरण संख्या 8 हमारे पास है। एक छात्रावास में 100 विद्यार्थी हैं और उनके भोजन की सामग्री 20 दिन के लिए पर्याप्त है। यदि इस समूह में 25 विद्यार्थी और आ जाएं तो सामग्री कितने दिन चलेगी, यह प्रश्न है। ओके, तो यहाँ पर हम पहले x और y नाम दे देते हैं। तो x नाम देते हैं विद्यार्थियों की संख्या को और y नाम दे देते हैं कि जितने दिनों के लिए सामग्री पर्याप्त होगी। तो हम लिखेंगे माना विद्यार्थियों की संख्या x और दिनों की संख्या y है। तो अब हम एक यहाँ पर सारणी बनाएंगे जिसमें हम ये मेंशन करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर विद्यार्थियों की संख्या और यहाँ पर दिनों की संख्या लिखेंगे। अब देखो 100 विद्यार्थी छात्रावास में हैं और भोजन सामग्री 20 दिन के लिए पर्याप्त है। तो 100 विद्यार्थी, इनके लिए 20 दिन की सामग्री पर्याप्त है। ठीक है, अब विद्यार्थी कितने हैं, कितने विद्यार्थी हैं? क्वेश्चन में आप यहाँ पर 25 विद्यार्थी लिखा है तो आप 25 मत लिख देना, गलत हो जाएगा। क्या लिखना है, 25 विद्यार्थी और आ जाएं। तो और आ जाएं का मतलब ये है कि पहले 100 विद्यार्थी थे, अब 25 आ चुके हैं और, तो कुल विद्यार्थियों की संख्या हो गई 125। तो यहाँ पर आएगा 125 और कितने दिनों तक चलेगी यहाँ पर यह हमें ज्ञात करना है। इस तरह से ये क्वेश्चन हम ये सारणी बनाएंगे। ओके, अब यहाँ पर हम इसको हल करेंगे, लेकिन हल करने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि ये सीधा या प्रतिलोम समानुपात है, क्या है ये। तो आप खुद सोचो, एक तो ये है, एक y है, इसको बढ़ाने से ये y बढ़ेगा या कम होगा। अब आप सोचो, विद्यार्थियों की संख्या अगर आपने बढ़ा दी तो खाना जो भोजन सामग्री है ये ज़्यादा दिनों तक चलेगी या कम दिनों तक चलेगी। मान लो राशन भरी है और विद्यार्थी हैं, हमने विद्यार्थी बढ़ा दिए तो राशन तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा ना, क्योंकि अब ज़्यादा लोग खाने वाले हैं। तो जितने आप लोगों को बढ़ाएंगे, विद्यार्थियों की संख्या बढ़ाएंगे, उतना ही खाना जल्दी ख़त्म हो जाएगा, भोजन सामग्री। तो ये चीज़ कम होगी, एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी कम होगी, इसलिए यहाँ पर प्रतिलोम समानुपात है, ठीक है। तो चूंकि x और y में प्रतिलोम समानुपात है तो इसलिए क्या होता है प्रतिलोम समानुपात में x1 y1 बराबर x2 y2। अब यहाँ पे हम वैल्यूज़ रखेंगे, x1 है 100 है ना, ये x1 होता है, ये y1 होता है, ये x sorry no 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 no, ये x1 x2 है और ये y1 y2 होता है। तो x1 y1 बराबर x2 और y2 हमें ज्ञात करना है। यहाँ पर हम y2 ज्ञात करेंगे, इसके लिए हमें 125 को नीचे लाना होगा, तो 100 गुणा 20 बटे 125। अब ये कटेगा किससे, ये 25 चौको 100, 25 5 125, 5 चौको 20, तो 4 चौको 16 हो गया, ये हो गया है 16। तो 16 दिन हमारा आंसर है। तो हम लिखेंगे कि भोजन सामग्री 16 दिन चलेगी। इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या था, इम्पॉर्टेंट हिस्सा इसका ये था, ये समझना ये चीज़, ठीक है, कि 25 लोग और आ गए हैं, तो पहले 100 थे, अब 125 हो गए हैं। इसके बाद तो चीज़ें आसान थी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये उदाहरण भी समझ आ गया होगा अच्छे से। उदाहरण संख्या 9, यदि 15 श्रमिक किसी दीवार को 48 घंटे में निर्मित कर सकते हैं तो इसी कार्य को 30 घंटे में पूरा करने के लिए कितने श्रमिकों की आवश्यकता होगी। तो यहाँ पर फिर से हम एक चीज़ को x और एक चीज़ को y लेंगे। तो x ले लेते हैं श्रमिकों की संख्या को, यहाँ 15 श्रमिक हैं, यहाँ पर ये ज्ञात करना है, और y ले लेते हैं जितने घंटे में दीवार का निर्माण हो रहा है, तो ये y हो गया, इसको हम x और इसको y ले लेते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे माना श्रमिकों की संख्या x और दीवार निर्माण करने में लगा समय y है। तो अब हम यहाँ पर एक सारणी बनाएंगे जिसमें हम लिखेंगे श्रमिकों की संख्या और समय, इस तरह से हम लिख देंगे। ध्यान रखना समय को हम घंटे में ले रहे हैं, तो यहाँ पर ये इस तरह से लिखते हैं, ठीक है, कि इतने घंटे में कार्य पूरा हो रहा है। अब 15 श्रमिक कार्य को करते हैं 48 घंटे में, ठीक है। इसी कार्य को 30 घंटे में पूरा करने के लिए, यानी 30 घंटे में पूरा करने के लिए कितने श्रमिकों की आवश्यकता होगी, तो हमें ये ज्ञात करना है। आप बात को समझ गए? तो सबसे पहले तो अगेन इस तरह के प्रश्नों को करने के लिए हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये अनुपात सीधा है या प्रतिलोम है। तो एक x है, दूसरा y है। आप सोचो जब आप एक को बढ़ाओगे तो x को बढ़ाओगे तो y क्या होगा? अगर आप श्रमिकों की संख्या को बढ़ा देते हैं तो काम जल्दी ख़त्म होगा या देर से ख़त्म होगा? तो एक चीज़ को बढ़ाने से अगर दूसरी चीज़ यहाँ पर कम होती है तो प्रतिलोम समानुपात है, और कम होगी ना भाई, आप मजदूर बढ़ा देंगे अगर तो टाइम कम लगेगा, जल्दी काम हो जाएगा। और मजदूर अगर आपने कम कर दिए, अगर आपने मजदूर कम कर दिए, श्रमिक कम कर दिए, तो फिर टाइम ज़्यादा लगेगा। तो जब एक चीज़ को कम करने से दूसरी चीज़ बढ़ जाती है या एक को बढ़ाने से दूसरी कम हो जाती है, तो यहाँ पर प्रतिलोम समानुपात होता है। तो हम लिखेंगे कि चूंकि x और y में प्रतिलोम समानुपात है, इसीलिए प्रतिलोम समानुपात में क्या होता है, x1 y1 बराबर x2 y2। तो यहाँ पर हम मान रखेंगे ये x1 है, ये y1 है, ये x2 है, ये y2 है। लिखते नहीं है, बस मैं आपकी जानकारी के लिए लिख रहा हूँ ऐसे ही समझाने के लिए। तो x1 15, y1 है 48, x2 हमें ज्ञात करना है, ऐसा लिख देंगे इसको, और y2 हमारे पास 30 है। तो यहाँ पर x2 हमें ज्ञात करना है तो 30 नीचे आ जाएगा, 15 गुणा 48 बटे 30। अब ये कटेगा 15 दूने 30, 2 से भाग देंगे, 2 दूने 4, 2 चौको 8, तो 24 यहाँ पर आंसर आ चुका है। यानी 24 हम यहाँ पर श्रमिक जब लगाएंगे तो काम 30 घंटे में ख़त्म हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो 24 श्रमिक, इतना ये हमारा आंसर हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। और इसी के साथ इस चैप्टर के सभी उदाहरण समाप्त हो चुके हैं। और एक्सरसाइज के वीडियोस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.